नमस्कार, मैं हूं आकाश चौहान। आज हम आपको मिलवाने वाले हैं मंदसौर जिले के एक ऐसे शख्स से जो रहते सीतामऊ क्षेत्र में हैं, लेकिन पूरे जिले में जूनियर शिवराज सिंह चौहान के नाम से फेमस है। कारण है उनकी आवाज़। जी हाँ, अशोक आंचलिया नाम के एक शख्स हैं जो सीतामऊ क्षेत्र में रहते हैं, जिनकी आवाज़ हूबहू मध्य प्रदेश के शिवराज सिंह चौहान जी से मिलती है। आपको एक जानकारी और देना चाहूँगा कि इस कार्यक्रम का लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ आपका मनोरंजन है। हमारा उद्देश्य बिल्कुल नहीं है कि किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचे। आइए मिलते हैं अशोक आंचलिया से। अशोक जी, सीएम शिवराज सिंह चौहान को पता है कि आप उनकी आवाज़ निकालते हैं?
उनको पता है। और जब जन आशीर्वाद यात्रा जब मंदसौर भगवान पशुपतिनाथ की धरा से प्रारंभ हुई थी, तो उसी दिन से जब यात्रा प्रारंभ हुई थी तो मैंने संकल्प लिया था कि उनके द्वारा बनाई हुई योजनाओं का मैं गांव-गांव तक प्रचार प्रसार करूंगा। और पार्टी द्वारा मुझे निर्देशित किया गया था कि विधानसभा और लोकसभा में मैं कहीं गया और उन जन कल्याणकारी योजनाओं का प्रचार प्रसार करता आ रहा हूं। और मिशन अब 2018 में यही लक्ष्य लेकर के मैं विधानसभा लोकसभा में जाऊंगा, उनकी बनाई हुई योजनाओं का प्रचार प्रसार करूंगा।
अ, अभी बीच में जानकारी मिली थी, कुछ ही दिन पहले की बात है कि शिवराज सिंह चौहान के जो बेटे हैं उन्होंने राहुल गांधी पर केस कर दिया था। ऐसा तो नहीं कहीं आपके ऊपर भी वो किसी प्रकार का केस कर दे, क्योंकि आप उनके पापा की आवाज़ निकालते हैं?
हमारे परिवार में ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि हमारे परिवार में भाईचारे से रहते हैं। ये तो राहुल बाबा है और राहुल बाबा को अक्सर देखा गया कि वो तो जहाँ भी जाते हैं भाषणों में कुछ कह देते हैं, उनको ये भी पता नहीं है कि भिंडी ज़मीन में लगती है कि ऊपर लगती है, और वो किसी का दुख दर्द नहीं जानते हैं। और भारतीय जनता पार्टी में हमारे परिवार में ऐसा कुछ नहीं है कि किसी पे मानहानि का केस दर्ज करे, ऐसा कोई बात नहीं है।
आ, अभी बीच में सुनने में आया था, अभी कुछ दिन पहले ही सुनने में आया था कि दिग्विजय सिंह जी और ज्योतिरादित्य सिंधिया टिकटों के बंटवारों को लेकर भिड़ गए थे। आप क्या कहेंगे?
दिग्विजय सिंह जी तो राजा है, वो जो कर दे जो सोई है, लेकिन इधर देखो तो ज्योतिरादित्य सिंधिया जी है। ये दोनों राजा और महाराजाओं की लड़ाई है, इसमें भोली भाली जनता बीच में पिसी जा रही है। और मैं तो एक किसान का बेटा हूँ और किसान के बेटे को तो अपार प्यार और आशीर्वाद मिल रहा है, लेकिन इन राजा महाराजाओं ने पहले मुझे बदनाम करने की कोशिश की और कहा था कि ये तो दुबला पतला मुख्यमंत्री है, ये तो दो चार महीने में भी हट जाएगा, लेकिन जनता का प्यार और आशीर्वाद मिला तो डट के रह गया। अब तो प्यार और आशीर्वाद इतना मिल रहा है कि 2018 में अब की तो 200 पार होगा।
शिवराज जी गाना भी अच्छा गाते हैं, क्या आप कुछ गाना सुनाएंगे?
अभी तो गाना बजाने का समय नहीं है, क्योंकि तो अभी तो यह कि मिशन है कि अब की बार 200 पार। अब इतना प्यार और आशीर्वाद जनता का मिल रहा है, लेकिन उस लक्ष्य को प्राप्त करने का जो मिशन है और जनता को नाचा नाचना कूदना ये तो हम साथ में मिलकर के करेंगे। और अब तो 200 पार करने के बाद में नाचेंगे कूदेंगे भी जनता के बीच में।
आ, पिछले दिनों एक वीडियो भी आया था, सोशल मीडिया में भी आया था, जिसमें बताया गया था कि एक शख्स पुलिस से भिड़ गए थे और कह रहे थे कि शिवराज सिंह जी के वो जीजा हैं।
आप क्या कहेंगे?
जीजा साला तो पता नहीं है, लेकिन मामा भांजे का इतना प्यार और प्रेम मिलता है। और ये तो जनता किसी भी प्रकार से कुछ भी कह देती है, क्योंकि उनका प्यार रहता है। कभी मामा कह देते, कभी भांजे कह देते, इतना स्नेह रहता है, जनता का प्यार रहता है। लेकिन साला जीजा का कोई संबंध नहीं है, ऐसा कोई मामला नहीं।
आ, एक तस्वीर भी वायरल हुई थी जो सुरक्षा कर्मियों ने आपको कंधे पे उठा रखा था। कीचड़ में सुरक्षा कर्मी चल रहे थे और आप कंधे पर थे, क्या कहेंगे?
सुरक्षाकर्मी रहते हैं साथ में, लेकिन वो इतना भावुक हो जाते हैं, उनका और हमारा प्रेम इतना है कि वो अधिकारी नहीं रहते हैं, वो अधिकारी नहीं रहते, इसलिए प्रेम भाव से उन्होंने मुझे तोक लिया। कहीं हमारे मामा के कभी पैर में कुछ कंकड़ न लग जाए, कीचड़ न लग जाए, उनका प्रेम झलका और जनता का इतना प्रेम और आशीर्वाद है तो वो जनता के बीच में हमें गोद में उठा करके चल दिए।
चुनाव आने वाले हैं, ऐसे में आप प्रदेश की जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
गंगा गीता गायत्री है बेटियां, दुर्गा लक्ष्मी सरस्वती है बेटियां, और इतना प्यार और स्नेह और जनता के बीच में जाना है। और पहले congress के ज़माने में देख लो, पूरा मध्य प्रदेश तबाह और बर्बाद कर दिया था। सड़कों की ऐसी दुर्दशा थी कि गड्ढे में सड़क के सड़क में गड्ढा पता ही नहीं लगता था। हमने संकल्प लिया था कि 500 की आबादी वाले गांव में भी हम सड़कों का जाल बिछाएंगे। हमने गांव-गांव में सड़कों का जाल बिछाया। बिजली पूरा मध्य प्रदेश को अंधेरों में धकेल दी थी, हमारे बेटा बेटी की ज़िंदगी अंधेरों में धकेल दी थी। हमने संकल्प लिया था कि गांव में 24 घंटे बिजली देंगे, वो कृषि कार्य करने के लिए हम 10 घंटे बिजली देंगे। और बहनों और भाइयों, आप बताओ, उस congress के congress के ज़माने में हमारे किसान भाइयों के साथ भेदभाव किया जाता था। 18% ब्याज किसान से लिया जाता था। हमने 18 से घटाया 12 किया, 12 से 7 किया, 7 से 3 किया, 3 के बाद 1 किया। तो शिवराज के दिल ने कहा कि वो शिवराज किसान का बेटा है, 1% ब्याज क्या लेता है। हमने 0% ब्याज पर किसान को ऋण देने का काम किया। एक नहीं अनेकों जन कल्याणकारी योजना मध्य प्रदेश की धरती पर उतरी है और किसानों का और जनता का प्यार और आशीर्वाद है। हमारे मामा और भांजियों के साथ में हमारी बेटा बेटी जब ग्रामीण क्षेत्र में माता बहनें जब डिलीवरी होती थी तो अस्पताल भी नहीं पहुंच पाती थी, रास्ते में ही दम तोड़ देती थी। हमने संकल्प लिया था कि अस्पताल से सीधे एम्बुलेंस गांव जाएगी और गांव से हमारी माता बहनों को हॉस्पिटल लाएगी। बेटा बेटी हो उसकी चिंता न करे। पहले बेटी पैदा होती तो मैया का चेहरा ही उतर जाता था, कलेश हो जाता था, लड़ाई झगड़ा होने लग जाता था। अगर बेटी पे, बेटा पैदा होता तो बेटे के लिए तो मिठाइयाँ बांटते थे, अरे बंदूकें छोड़ी जाती थी, खुशियाँ मनाई जाती थी। मेरे बहनों और भाइयों, चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर बेटी पैदा होगी तो मध्य प्रदेश की लाडली बिटिया हो जाएगी। पैदा होते ही आंगनबाड़ी में बचत पत्र उसी माता पिता को देंगे।
पढ़ाई करने जाएगी, किताबें निःशुल्क देंगे, भोजन की व्यवस्था करेंगे और एक गांव से दूसरे गांव पढ़ने जाएगी तो साइकिल की व्यवस्था भी करेंगे। और हमारे गांव की बिटिया रानी जब पढ़ लिख करके बाद में प्रथम श्रेणी में पास हो जाएगी तो गांव की बेटी कहलाएगी। और शादी की चिंता भी मत करना, मामा मुख्यमंत्री है, अरे शादी में कर्जा थोड़ी नहीं लेने देगा। जब शादी करके ससुराल जाएगी तो सासू माँ को कहेगी, सासू माँ खाली हाथ नहीं आई हूँ, एक लाख अठारह हज़ार नकद लेकर आई हूँ, तो ससुराल में बिटिया की इज्जत और बढ़ जाएगी। बहनों और भाइयों, आपका प्यार और आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को मिले। और शिवराज किसान का बेटा है, किसानों की चिंता करता है और किसान का बेटा चाहे कुछ भी कर लेगा, लेकिन आपके आंखों में कभी आंसू नहीं आने देगा।
तो ये थे अशोक आंचलिया, जिन्हें जूनियर shivraj singh chouhan क्यों कहा जाता है आप भी जान गए होंगे। हमारे इस कार्यक्रम का लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ आपका मनोरंजन था, किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना बिल्कुल नहीं था। कैमरामैन अशोक परमार के साथ आकाश चौहान।